नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ news और मैं आपके साथ सिमी दानी। केंद्र सरकार के 4प्रतिशत डी ए बढ़ाने पर डॉक्टर Raman Singh का बयान आया है कि केंद्रीय कर्मचारियों का डीए बढ़ाकर उन्हें तोहफा दिया गया है, अब उनका डीए बढ़कर 38% हो गया है। इधर भूपेश सरकार राज्य के कर्मचारियों को सिर्फ 28% डीए दे रही है, उनका हक छीन रही है। लेकिन जब हमारी सरकार बनेगी, डॉक्टर Raman Singh कहते हैं कि जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार chhattisgarh में बनेगी तब chhattisgarh के कर्मचारियों को केंद्र के समान वेतन दिया जाएगा। आइए आपको बताते हैं कि केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए अच्छी खबर आई है। सरकार ने उनके महंगाई भत्ते यानी डीए में 4% बढ़ोतरी कर दी है। केंद्रीय कर्मचारियों को अभी 34% डीए मिलता है, जो अब बढ़कर 38% हो गया है। यह 1 जुलाई से लागू होगा, यानी कर्मचारियों को 3 महीने का एरियर भी मिलेगा। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को हुई केंद्रीय कैबिनेट की मीटिंग में इससे जुड़े प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। इस फैसले से केंद्र सरकार के सैंतालीस लाख कर्मचारियों और 68 लाख पेंशनर्स को फायदा होगा। बैठक के बाद केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर और अश्विनी वैष्णव ने इस बारे में जानकारी दी। इससे सरकारी खजाने पर बारह हजार आठ सौ बावन करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा और इस साल आठ हजार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। आपको बता दें कि सरकार all India consumer price index के आधार पर साल में 2 बार अपने कर्मचारियों का डीए तय करती है। जनवरी और जुलाई में डीए संशोधित करती है। जनवरी से डीए में 3% का इजाफा किया गया था, जिसके बाद यह 34% हो गया था। महंगाई को देखते हुए माना जा रहा है कि सरकार इसमें 4% की बढ़ोतरी कर सकती है। अप्रैल में खुदरा महंगाई 8 साल के रिकॉर्ड पर पहुंच गई थी। इसके बाद इसमें गिरावट आई, लेकिन अगस्त में यह फिर 7% पर पहुंच गई। सरकार का यह फैसला कर्मचारियों को महंगाई से राहत देने के लिए उठाया गया एक सराहनीय कदम है। सरकार की तरफ से केंद्रीय कर्मचारियों को दिवाली गिफ्ट दिया जा रहा है। और अगर सैलरी की बात करें तो अगर किसी कर्मचारी की बेसिक सैलरी एक लाख आठ हज़ार रुपये है तो चौंसठ फीसदी डीए के हिसाब से उसे छः हज़ार एक सौ बीस रुपये डीए मिलता है। अगर डीए अड़तीस फीसद हो जाता है तो कर्मचारी को महंगाई भत्ते के तौर पर छः हज़ार आठ सौ चालीस रुपये मिलेंगे, यानी उसे सात सौ बीस रुपये अधिक, यानी साल के हिसाब से आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये का फायदा होगा। इसी तरह अगर किसी सरकारी कर्मचारी की बेसिक सैलरी छप्पन हज़ार रुपये है तो अड़तीस फीसदी के दर से महंगाई भत्ता इक्कीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये हो जाएगा। इसमें हर महीने दो हज़ार दो सौ चालीस रुपये और पूरे साल के हिसाब से छब्बीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये का फ़ायदा होगा। डीए बढ़ने से कर्मचारी के पीएफ और ग्रेच्युटी कंट्रीब्यूशन में भी इजाफा होता है। इसकी वजह यह है कि यह कर्मचारी की बेसिक सैलरी और डीए से कटता है। डीए बढ़ने से कर्मचारियों के ट्रांसपोर्ट अलाउंस और सिटी अलाउंस बढ़ने का रास्ता भी साफ हो जाता है। पहले खबर आई थी कि सरकार केंद्रीय कर्मचारियों के एचआरए में भी बढ़ोतरी की योजना बना रही है। अभी कर्मचारियों को 27%, 18% और 9% एचआरए मिल रहा है।
यह अर्बन, सेमी अर्बन और रूरल सेक्टर के हिसाब से दिया जाता है। केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी से chhattisgarh में फिर सियासी उबाल आ गया है। bjp को यह अच्छा मौका नजर आया है और Raman Singh का बयान भी आ गया है कि bjp सत्ता में आई तो वह भी केंद्रीय कर्मचारियों के समान वेतन देगी। विपक्ष में रहकर सभी पार्टियां वादे करती हैं, लेकिन सरकार बनती है तो उन वादों पर कितना अमल कर पाती हैं, यह देखने वाली बात रहती है। अभी तक के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप जुड़े रहिए rj news के साथ। नमस्कार।